दोशोक श्रता आम उन्टों जाने शुर कुछी DPRC Advanced Pain Treatment उन्ष्थान आपना देर शाथे आछी आमी डॉक्टर मुनीर अरफात चोधरी दोशोक आमादेर आज केर भीशाए हाट्टु ओ कोमर बैथार अपरेशिन भीहिन आधूनिक चीगीशा निये ये विशाए आपना दे जो दिखी जो जानात था कि बाद पुष्ण कोरते चाल आमादेर शाथी जूखतो होते पारें टीवी स्कोले दावनीचे फोन नमबर गूलोगे फोन कोरे आथो बा फेस्बुक के गिये www.facebook.com लिखे स्लाइश दिए DPRC Advanced Pain Treatment लिखे अथो बा स्काइपी ते गिए www.acadv.dprc लिखे दाशोग आजके विशा आलोचन अरजना मदेर साथी उपुस्तित आचेन DPRC Hospital a Chief Consultant विशिष्ट बाद बाथा फिजिए थर्पी परलाइस इस बीशिशंग को डॉक्तर मॉम्माद शोफियू लप्रधन दाश्रोग मदेर से आरो आचेन एम अब्दुरहे मेडिगल कोलेज दिनाचपुरेर अनेस्थिश्या दिपार्मेंटे डिपार्मेंटल है दूनिक जीशनीय एव शिटाबर ऑपरेशन वीहिन तार अपरेका चेक्टु जान्तेचाई हाटू कुमर बेठाच अने करोना जानी पेथलोजिकल फिजोलोजिकल अने करोन कि अपने आपने आजी करूंत अने मेली आपने दिल करें आम आजनी जानी जानी पर्सें रूग जे तू बिशी एटा टीटमेंट जे प्रोटोकोल तो अशले बिसी बिसीकली में डान बाई मेकानिकल मेंस अने कुपमेंट बाई टीटमेंट पद्धूती आर जे मेकानिकल चारा जेटा होय पैथलोजिकल किसो को अजा से शेही खेत्रे अने सर्जरी रेक्टा अप्शन तबे शेटा फोस्ट सर्जिकल रिहाबिलिटेशन तकन गिता अबर आमा देर रोल एक्टा थाके आच्छा मने सर्जरी पोडे आवर अपने देर रोल थाके बिगोज जोगन एक्टा रोगी जोदी कुनकर ने साजेज जोदी स्पाइन टीब होय बाई कैंसर होय बाई हाट चर्णष पर आपके पर मसल्स दी दुर बल वय जोज आटके अबाई बाई कर आच्छा नो आम रा तकन एक विशल रोल प्ले कर आच है अदध्या परेटिब आप आपके आप मोल टीटमेंटन तकन गेंसर्जरी में इन्टु नब विवग क्राई प्लगी जोगी अच्छे कुमरेल रखत्रे मेरी दोने मंसमील पाज़्म स्मधुराइट परे परे इस प्रें कंझेछी साँ छोडिव परे अट्रयट unintended जे अद्रयति जेएर्टी आगहारईटी्स हो लाहने फिस मृत्रय। यम मृत्री जिए कोटिया ज्यार्त अन। अम्रा जानी आपनार प्रियोजन आपनार जुन्न कतोड गुरित्त बहन करे। प्रकपार डायगनोसिस, कॉंसल्टिशन, पेइन और पैरलाइसिस चिकित्षा उनुरबाशन आमादेर सब आये जुने, सब शमय आपना देर जुन्न 24 खोंटा खोला। आम्रा चाहिना आपनारा बार बार आमादेर काचे फिरे आशूर, तो भुव आम्रा आछी सब समय शर्वदा आपना देर पासेई। DPRC Hospital Limited, आस्था 26-0, निर्भरतय अभिचल।